भाई लोग यारो, आज आज हम लोग सबसे पहले जाने वाले हैं और लाने वाले हैं शिनचैन को, बिकॉज आप लोगों को तो मालूम ही है वो हॉस्पिटल में एडमिट था, आज वो डिस्चार्ज होने वाला है। और दूसरी बात ये कि हम लोग EVIL NUN को भी मारने वाले हैं। जैसा कि आप सभी को पता है कि लास्ट टाइम हम लोगों को हीरो ब्राइम बहुत ज़्यादा परेशान किया था, बट जियान और स्टीव मिलकर उसका धजिया उड़ा दिया, तो वो तो मर गया। बट अभी भी एक नन है, बस नन ही है जो हम लोग को परेशान कर सकती है, इसलिए आज उसका भी खेल हम लोग ख़त्म कर देंगे। लास्ट टाइम वो हम लोग को मिली थी रात में माउंटेन के पास, बोल रही थी कि तुम में से कोई नहीं बचेगा, बट आज वो नहीं बचने वाली है। <clears throat> रैहान, मैं क्या बोल रहा हूँ कि नन को हम लोग बहुत अच्छी तरीक़ा से मारेंगे, बस एक बार शिनचैन मिल जाए और हम लोग ना गन वन भी खरीद लेंगे। शिनचैन का हॉस्पिटल के पास गन शॉप भी है, वहाँ से गन खरीद लेंगे बहुत सारा, जिससे हम लोग आराम ही आराम से मार मार पाए नन को, बहुत आसानी से मार पाए। हाँ ये बात तो बिल्कुल सही बोल रहे हो, बट अभी रुको, वेट करो, अभी यहाँ पर शिनचैन आता होगा, फिर वो गाड़ी में बैठ जाए तो हम लोग चल ले गन को खरीदने। चलो
A few moments later.
भाई लोग यारो, शिनचैन आ गया है, वो गड्डी के अंदर बैठ गया है और अब हम लोग खरीदने वाले हैं गन शॉप के अंदर से गन, बहुत सारा गन।
यार रैयान अंकल, क्या मैं आपसे पूछ सकता हूँ कि हम लोग गन क्यों खरीद रहे? ऐसा क्या हुआ? जब मैं हॉस्पिटल में था तो आपके साथ किसी का झगड़ा हो गया क्या? आज हम लोग क्या करने वाले हैं?
अरे शिनचैन, मेरा किसी के साथ झगड़ा नहीं, वो बात ये है ना, तुमको तो पता ही है, तीन चार दिन पहले हम लोग से नन मिली थी। नन भाई साहब बहुत अजीब अजीब बात करी थी, बोली थी तुम लोग खतरा में पड़ जाओगे, तो इसलिए हम लोग उसको मार के ख़त्म करने वाले, उसका खेल ख़त्म करें, वरना भाई साहब वो डिस्टर्ब करते रहेगी, तुमको तो पता ही है यार शिनचैन। और यार मैं तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, नींबू की तरह निचोड़ दूंगा, मैं भी तो देखूं ज़रा कि नन क्या उखाड़ लेगा मेरा। मैं उसे बहुत मारूंगा, बहुत मारूंगा, मार मार के तोड़ दूंगा, बस एक बार वो मेरे सामने तो आ जाए, मैं तो उसको बिना गन ही का मार दूंगा। यार जैक तुम मार लोगे वो तो ठीक है, पर तब भी गन खरीदना तो ज़रूरी है ना, ये इससे क्या होगा ना, सेफ्टी रहेगा। और गाइस यार मैं ये सोच रहा हूँ कि कभी भी हम आज तक ना नन को ना मारते हुए नहीं देखे, आई I mean mean, हम नन का कोई भी शॉट नहीं देखे, पता नहीं नन मारता वारता भी है कि नहीं, या फिर हम लोग सिर्फ ऐसे ही डर रहे हैं, नहीं पता, वो तो देख लिया जाएगा। खैर अभी हम मशीन गन का भी बहुत सारा एमओ खरीद लेते हैं, बहुत सारा गोली खरीद लिए पाँच हज़ार पीस, और ये झुंझुना आई मीन जो भी हॉर्न है इसका भी खरीद लेते हैं, दस हज़ार सही रहेगा ना, नहीं आठ हज़ार ठीक है। और बाकी तो पूरा रेडी हो गए। अब भाई साहब नहीं बचने वाली है नन, नन का बर्बादी होने वाला है आज।
यार रैयान अंकल, मैं तो बहुत ज़्यादा खुश हूँ। मतलब हम लोग लास्ट टाइम हीरो ब्राइम को ख़त्म किए थे और आज हम लोग नन को ख़त्म करने वाले, कितना ज़्यादा मज़ा आएगा ना। और यार मैंने सुना है कि नन बहुत ज़्यादा ताकतवर है, पता नहीं है भी कि नहीं है, वो तो अब पता चल जाएगा। वैसे भी वो बहुत ज़्यादा डराती है, अचानक से आ जाती है, वो बहुत ज़्यादा डरावनी है, बहुत ही ज़्यादा, पर तब भी ठीक है। और हम लोगों को तो रात तक इंतज़ार करना पड़ेगा ना, क्योंकि वो सुबह तो नहीं ना आती, क्योंकि वो तो भूत है ना।
हाँ यार शिनचैन तुम सही बोल रहे हो, उसका भी बहुत ज़्यादा ड्रामा है यार, सिर्फ रात ही में आती है। खैर ठीक है कोई नहीं, उसके लिए हम लोग रात का भी इंतज़ार कर ही लेते हैं।
हो ही जाएगा तीन चार मिनट में रात, आई मीन तीन चार घंटा में रात। रैयान रात तो हो गया, बट मुझे आसपास कहीं भी नन दिखाई नहीं दे रही। यार नन तू कहाँ है, जल्दी आ जा मेरे पास। ओए नन कहाँ है तू, बता दे। अरे कहाँ रह गई, डर गई क्या हम लोगों से? कहाँ है तू, बता दे जल्दी। रैयान ये तो मुझे डरा दी, मुझे डर, मुझे भी डर लग रहा है।
मुझे डर लग रहा है।
तुम लोग यहाँ पर क्यों आए हो? मैंने कहा था ना मुझसे तुम लोग मत लगो, मुझसे लगोगे तो मैं तुम सबको बर्बाद करके रख दूँगी, समझ रहे हो ना?
ओए नन तू देख, ते, तेरे साथ बहुत बुरा होगा, चुप कर। मेरे साथ मेरा पूरा टीम है, जैक वैक सब तुम्हें मिल के मारेंगे, तुम ज़्यादा होशियार मत बनो। ओए रैयान मैं नहीं मार रहा, मुझे डर लग रहा है, तू अकेले मार ले, मुझसे ना हो पाएगा, ये बहुत ज़्यादा डरावनी है।
चुप रहो तुम लोग सब, तुम्हारा ये गलत फैमिली है। अगर तुमको लगता है ऐसा रैयान कि तुम्हारे पास टीम है, ये देखो, like BM, subscribe BM, Wingardium Leviosa. Oggy तू मेरे साथ इस साल रहेगा मेरे काबू में हमेशा रोजाना।
ओए तू HYPNOTIZE नहीं कर सकती, समझी ना, चुप रह। और अभी हम एक काम कर रहे हैं, अभी तुमको हम गन से मार रहे हैं, अब तुम नहीं बचने वाली, बहुत हो गया तुम्हारा ड्रामा। ये देखो यार, यार ऑगी तू सामने से हट यार, तुझे लग जाएगा यार। ऑगी सामने से हट, क्या कर रहा है, क्यों आ गया, इसका हेल्प क्यों कर रहा है?
रैयान तुम यहाँ से चले जाओ वरना तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा बुरा होगा, मैं तुम्हें मार दूंगा, यहाँ से निकल जाओ, तुम्हारे साथ बहुत ज़्यादा बुरा होगा। EVIL NUN मेरी थी, मेरी है, मेरी रहेगी। ऑगी अंकल आप पागल हो गए क्या? आप क्या कर रहे हैं ये सब?
ए, अच्छा तो तुम लोग ऐसे नहीं मानोगे, लग रहा है मुझे मेरा पावर यूज करना ही पड़ेगा। ओए ऑगी ये क्या बदतमीजी है, ये तुमने क्या कर दिया ऑगी? आ, यार मैं कहाँ हूँ, मैं यहाँ पर क्या कर रहा हूँ? अच्छा हाँ, EVIL NUN कहाँ है? और ऑगी यार ये सब क्या हो गया, सुबह हो गया, कुछ भी हमको समझ नहीं आ रहा रात को क्या हुआ था, हम लोग कैसे बेहोश हो गए थे यार, कुछ भी समझ नहीं आ रहा है।
यार Rayyan uncle, Oggy uncle hypnotize हो गए EVIL NUN से, इसलिए वो सिर्फ EVIL NUN का बात मान रहे थे, मान रहे थे। और हम लोगों को तो वो लोग मारे भी, I mean Oggy uncle मारे ग्रेनेड से, हम लोगों को चोट लग गया था।
और रैयान मुन्ना ऐसे कैसा कर दिया, मैं इसे तोड़ दूंगा, फोड़ दूंगा, नींबू की तरह निचोड़ दूंगा, वो ऐसा कैसे कर सकता है हम लोगों के साथ? यार ऑगी थोड़ी ना ऐसा किया है, EVIL NUN ना उसको कब्जा में कर ली, इसलिए ऑगी हम लोगों को मारा, वरना वो मारता थोड़ी ना यार। अभी तो मुझे कुछ समझ नहीं आ रहा, I think so मुझे जाना चाहिए डिटेक्टिव चड्डा मैन के साथ, I mean Chadda man के पास, because यही मुझे बता पाएंगे कि क्या करना है, क्योंकि इनको बहुत ज़्यादा नॉलेज यार, मुझे कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि क्या करना होगा और क्या नहीं। यार डिटेक्टिव चड्डा मैन, अब मैं आपको क्या बताऊं, आपको मालूम है क्या हुआ? ऑगी मालूम है नन के कब्जा में आ गया, वो अजीब अजीब हरकत कर रहा है।
ड्यूड ये बात मुझे पता है कि ऑगी बहुत ज़्यादा हलचल मचा रहा है, क्योंकि न्यूज़ में भी सिर्फ वही आ रहा है, वो पुलिस वालों को बहुत ज़्यादा परेशान कर रहा है।
ए, पुलिस वालों अब तुम लोग नहीं बचोगे। तुम लोगों को क्या लगता है तुम लोग मुझे मार दोगे? हरगिज़ नहीं, मेरे पास EVIL NUN का पावर है। EVIL NUN सबसे अच्छी है, मैं उसका गुलाम हूँ, मैं उसका हर बात मानूँगा। EVIL NUN बहुत ज़्यादा अच्छी है। मैं पूरे यहाँ पर जितने लोग हैं सबको ख़त्म करके रख दूंगा, सबको EVIL NUN का गुलाम बना के दूंगा। EVIL NUN का ही यहाँ पर सिर्फ बात होगा और किसी का नहीं होगा। यहाँ पर लोग सिर्फ एक ही आदमी से डरेंगे, वो होगा EVIL NUN। और मैं और मैं EVIL NUN का सबसे खास आदमी बनूंगा, मैं किसी को नहीं छोड़ूंगा। और ये पुलिस वालों कोई फ़ायदा नहीं है गाड़ी वाड़ी लाने से, तुम लोग सब मारे जाने वाले हो। ये लो कैसा लगा? तुम लोग क्यों नहीं बात समझते हो? तुम लोग मेरा कुछ भी नहीं उखाड़ सकते। और कोई है तो आए, जिसके अंदर दम है तो यहाँ पर आए, मुझसे मुकाबला करे। ओए सब लोग कहाँ भाग गए यार? ये हेलीकॉप्टर वाला जा रहा है, इसे मैं मारता हूँ, इससे तो नहीं हुआ कुछ, खैर कोई नहीं। और कोई है तो आए। अच्छा ये गाड़ी वाला आ रहा है, ये ले कैसा लगा? तू मुझे नहीं मार सकता, और ये पुलिस वाला भी मुझे हरगिज़ नहीं मार सकता। ये ले कैसा लगा तुझे? और कोई है तो यहाँ पर आए। अरे ये ले कैसा लगा? और भी है, अरे तू है, ये ले। अरे वो तो बच गया, बट कोई नहीं, ज़्यादा देर तक नहीं बच पाएगा। ये ले कैसा लगा? यार डिटेक्टिव चड्डा मैन, क्या आप मुझे बता सकते हैं इसका क्या उपाय है? क्योंकि यार मुझे तो कुछ भी समझ नहीं आ रहा है कि मैं कैसे Oggy को सेव करूं। प्लीज़ क्या आप मुझे बता सकते हैं प्लीज़? EVIL NUN को भी ख़त्म करना है हम लोगों को। डूड इसका तो बस एक ही रास्ता है। देखो EVIL NUN Oggy को HYPNOTIZE कर दी है, तो सबसे पहले तुम लोगों को Oggy को पकड़ना होगा, बट Oggy को पकड़ना आसान नहीं होगा, इसलिए सबसे पहले ना एक आर्मर कार बनाओ जो कि बहुत ज़्यादा मजबूत हो। उसके बाद ना एक ऐसा रोप बनाओ जो बिल्कुल भी नहीं टूटे, बहुत ज़्यादा मजबूत हो, और एक ऐसा एंटीडोट बनाओ ना जिसको ना लगाने के बाद आदमी लोग बेहोश हो जाए। अब तुम क्या करो ना, सबसे पहले उस एंटीडोट को, उस एंटीडोट जो होगा उससे ना Oggy को लगा देना वो एंटीडोट, उसके बाद वो बेहोश हो जाएगा। उसको गाड़ी में भर के कहीं दूर जाकर उसको ना वापस ना हम लोग HYPNOTIZE करना होगा, मतलब कि उसके ऊपर से HYPNOTIZE हटाना होगा, फिर जाई के ही वो सेफ रह पाएगा। तुम अभी इतना काम करो, फिर हम लोग बाद में मारेंगे EVIL NUN को। Thank you यार डिटेक्टिव चड्डा मैन, यार ये तो मेरा दिल खुश कर दिया। ओके तो अब हम लोग का पहला जॉब ये है कि अभी हम लोग सबसे पहले जाना है और इंतज़ाम करना एक आर्मर कार का। और जहाँ तक मुझे पता है, I mean यार मुझे क्या सबको ही पता है कि किरिल का ना कार शोरूम है, तो उसके पास कोई ना कोई आर्मर कार तो होगा ही। तो यार किरिल हम लोग का बहुत ज़्यादा हेल्प कर सकता है। तो अभी सबसे पहले हम जाने वाले किरिल के पास, उससे बात करेंगे, पूछेंगे क्या उसके पास है कि नहीं है। और जैक तुम सुनो, तुम साइंटिस्ट हो तो तुम ना, हम तुमको साइंस लैब छोड़ देंगे, तुम साइंस लैब में ना एक एंटीडोट बनाना, ठीक है, जो बेहोश कर दे आदमी लोग को। यार किरिल बहुत दिनों बाद मिल रहे, मुझे पता है, बट तुम मुझे ये बताओ कि क्या तुम्हारे पास कोई ऐसा कार है जो आर्मर्ड हो, मतलब कि वो बहुत ज़्यादा स्ट्रांग हो, I mean वो बम वम से भी नहीं फटा, ऐसा कोई कार है तो प्लीज़ बताओ ना यार प्लीज़।
हाय देखिए देखिए भाई, कुछ बात ऐसा है कि मेरे पास एक कार है जो कि नेदरराइट का बना हुआ है, बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा ताकतवर कार है। बोलो तो एक ऑर्डर कर दो तुम्हारे लिए, बहुत ज़्यादा ज़रूरत है, बताओ, लिमिटेड एडिशन चल रहा है।
अरे हाँ हाँ किरिल, पैसों का चिंता मत करो, जैसा भी हो यार ऑर्डर कर देना, ठीक है। चलो भाई साहब एक काम तो मेरा हो गया। अब दूसरा काम ये है कि यार ये क्या हो गया। ओके दूसरा काम मेरा ये है कि जैक सुनो, अभी हम तुमको लेके जाने वाले साइंस लैब बिकॉज़ तुम ही मेरा हेल्प कर सकते हो। साइंस लैब में तुम एक ऐसा एंटीडॉट बनाओ ना जो कि बहुत ज़्यादा स्ट्रॉन्ग हो, मतलब एक बार उस एंटीडॉट को लगाने के बाद ना आदमी लोग कम से कम दो तीन घंटा तक बेहोश रहे, ऐसा तुम कर सकते हो ना? और यार मैं श्योर तो नहीं हूँ, पर मैं पूरा कोशिश करूँगा। और इस बार तो बात मेरे मुन्ना का भी है, तो मैं बिल्कुल चाहूँगा कि वो बच जाए। मैं तुम्हारा हेल्प कर दूंगा। और आर्मर कार के लिए भी मैं कोई वेपन भी बना सकता हूँ, तुम बोलो तो बोलो मैं बना दूँ। आ, देखो यार जैक, अभी वैसे हमको आर्मर कार का कोई ऐसा आई मीन वेपन का कोई ज़रूरत नहीं है, अगर ज़रूरत पड़ा तो मैं तुम्हें बोल दूंगा। तुम अभी बस एंटीडॉट बनाओ, ठीक है? तुम मेरा बात समझे? आई होप सो कि तुम मेरा बात समझ गए होगे, वैसे भी तुम बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट हो। चलो अब मैं दो काम तो हो गया, अब शिनचैन तुम मेरा बात सुनो, हम और तुम मिल के ना थोड़ा सा ना इन्फॉर्मेशन लेते हैं। और गाइस यार आप लोग भी comment करके बताओ कि जो नन है, नन का कमज़ोरी क्या है, बिकॉज़ यार अब उसका नन का कमज़ोरी पता चल गया ना, फिर तो हम उसको मार सकते हैं, एकदम आसानी से मार सकते हैं।
ठीक है रैयान अंकल, मैं तो तैयार हूँ।
गाइस यार आज के लिए बस इतना ही रहने देते हैं, बाकी मैं आपसे मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक करना, चैनल पर चैनल को सब्सक्राइब बेल आइकन के साथ हमने क्या है बोलो मुझे नहीं पता, बढ़िया ठीक है चलो तब अल्लाह हाफिज़।